नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में जनरल नॉलेज का नहीं बल्कि general science का महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आए एक लाइक एक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, चेचक होने की वजह क्या है? जी हाँ, इसका उत्तर होगा वायरस। क्वेश्चन नंबर दो, सबसे व्यस्त मानव अंग क्या है? जी हाँ, सबसे व्यस्त मानव का अंग होता है दिल। जी हाँ, इसका उत्तर होगा दिल। क्वेश्चन नंबर तीन, मलेरिया संबंधित है। मलेरिया किससे संबंधित है? इसका उत्तर होगा ज्वर से। क्वेश्चन नंबर चार, खट्टे फलों में क्या होता है? जी हाँ, खट्टे फलों में क्या पाया जाता है? तो इसका उत्तर होगा साइट्रिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर पांच, कार्य की इकाई क्या है? जी हाँ, कार्य की इकाई क्या है? इसका उत्तर होगा जूल। क्वेश्चन नंबर छह, क्लोरोफ्लोरोकार्बन को किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर होगा फ्रेऑन। क्वेश्चन नंबर सात, एकमात्र अम्ल जो स्वर्ण को घोलता है। जी हाँ, इसका उत्तर होगा एक्वारेजिया। एक्वारेजिया एक ऐसा अम्ल है जो स्वर्ण को भी घोल देता है। क्वेश्चन नंबर आठ, आधुनिक परमाणु सिद्धांत का प्रणेता माना जाता है तो कौन माना जाता है? तो इसका उत्तर होगा जॉन डाल्टन को। क्वेश्चन नंबर नौ, सेब को दांतों से काटने के लिए किस प्रकार के दांतों का उपयोग होता है? इसका उत्तर होगा कृंतक। क्वेश्चन नंबर दस, कौन से दो रंगों को मिश्रित करने से हरा रंग तैयार होता है? इसका उत्तर होगा नारंगी और बैंगनी। जी हाँ, नारंगी और बैंगनी को एक साथ आप मिश्रित करेंगे तो नया रंग जो तैयार होगा हरा रंग का तैयार होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, आर एन ए का अभिप्राय क्या है? इसका जो फुल फॉर्म बताना है आपका, आर एन ए का पूरा नाम क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा रिबोन्यूक्लिक एसिड। क्वेश्चन नंबर बारह, लोलक का संचालन क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा दोलन गति। क्वेश्चन नंबर तेरह, वायुमंडल में उपस्थित कुल गैसों का कितना प्रतिशत नाइट्रोजन होता है? इसका उत्तर होगा अठहत्तर प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर चौदह, किसका प्रयोग चिकित्सक रोगियों की जांच में करते हैं? इसका उत्तर होगा स्टेथोस्कोप, यानी कि स्टेथोस्कोप का जो है डॉक्टर रोगियों की जांच में इसका इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मधुमक्खियों का प्रजनन एवं प्रबंधन क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा एपीकल्चर। क्वेश्चन नंबर सोलह, रक्त शर्करा स्तर को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सी है? इसका उत्तर होगा इंसुलिन। क्वेश्चन नंबर सत्रह, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग करके मोर्टार के प्लास्टर का निर्माण किया जाता है, इसे किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर होगा चूना जल। क्वेश्चन नंबर अठारह, प्रकाश संश्लेषण में सहायक पत्तियों के हरे पदार्थ को क्या कहते हैं? इसका उत्तर होगा क्लोरोफिल। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पीतल हवा में किस से किस गैस की उपस्थिति के कारण बदरंग हो जाता है? इसका उत्तर होगा ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर बीस, बार किसकी इकाई है? इसका उत्तर होगा वायुमंडलीय दाब की। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ठोस से सीधे वाष्प अवस्था में पदार्थ के रूपांतरण को क्या कहते हैं? इसका उत्तर होगा उदात्तीकरण। क्वेश्चन नंबर बाईस, किसकी परत बनने के कारण चांदी बदरंग हो जाता है? इसका उत्तर होगा सल्फाइड परत। क्वेश्चन नंबर तेईस, रक्त के थक्का बनने में सहायक विटामिन कौन सी है? इसका उत्तर होगा विटामिन के। क्वेश्चन नंबर चौबीस, प्रतिरोध की एसआई मात्रा क्या है? इसका उत्तर होगा ओम।
क्वेश्चन नंबर 25, कैल्शियम एल्यूम-, एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा सीमेंट। क्वेश्चन नंबर 26, बेकरी में साधारण तथा उपयोग किए जाने वाला बेकिंग सोडा वास्तव में क्या होती है? इसका उत्तर होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। क्वेश्चन नंबर 27, अनुवांशिकता की इकाई क्या है? इसका उत्तर होगा जीन। क्वेश्चन नंबर 28, अनुवांशिकता के नियम की खोज किसने की? इसका उत्तर होगा ग्रेगरी मेंडल। क्वेश्चन नंबर 29, कोशिका झिल्ली कहाँ पाई जाती है? इसका उत्तर होगा पादप एवं पशु कोशिका दोनों में। कोशिका झिल्ली जो है पादप और पशु कोशिका दोनों में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 30, निकट दृष्टि निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इसका उत्तर होगा अवतल लेंस। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक एक शेयर जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल के सब्सक्राइब करने के बाद आपको नीचे में एक बेल आइकन का आइकन दिखेगा, आप उसको क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल पाए। तो धन्यवाद।